दोस्तों, एशियन गेम चल रहा है और भारत की Parul Chaudhary ने महिलाओं की 5000 दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है और ये देख सकते हैं इनकी फ़ोटो और ये न्यूज़ भी आप देख सकते हैं। एशियाई खेलों में महिलाओं की 500 मीटर की दौड़ में Parul Chaudhary ने जीता स्वर्ण पदक। तो ये भारत के लिए Gold medal जीत चुकी हैं Parul Chaudhary और ये भारत का चौदहवां गोल्ड है और ये भारत के लिए बहुत मतलब अद्भुत प्रदर्शन है। पिछली बार 16 गोल्ड था और लगभग अभी तक 14 गोल्ड आ चुके हैं भारत के और ये भारत के लिए अद्भुत प्रदर्शन है। और देख सकते हैं इंडिया ऑल स्पोर्ट्स ने भी Parul Chaudhary को Gold medal 500 मीटर में वो किया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी उनको बधाई दिया है। और मेडल टैली की बात करें तो 15 गोल्ड, 26 सिल्वर और 28 ब्रॉन्ज के साथ भारत चौथे नंबर पर है, उनहत्तर टोटल वो है आपके। तो ये भारत की सबसे मतलब इस समय कहिए कि अच्छा प्रदर्शन है। पिछला जो एशियन गेम था उसमें 2018 में, तो उसमें भारत 70 पदक जीता था। अभी बहुत सारे खेल बाकी हैं, अभी भारत उनहत्तर पदक जीत चुका है। नंबर वन पे चाइना है, एक सौ इकसठ गोल्ड, फिर 90 सिल्वर और 46 ब्रॉन्ज के साथ दो सौ संतानवे आपके वो है पदक है इसके। फिर जापान है 130 टोटल पदक है, कोरिया का एक सौ उनतालीस, भारत का उनहत्तर और उज्बेकिस्तान का 50 आप देख पा रहे हैं। तो ये भारत के लिए सबसे मतलब कहिए कि श्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन चल रहा है। कल हो सकता है कि और सारे मेडल आ जाएं तो भारत जो पिछला 70 जीता था उसका रिकॉर्ड तोड़ दे। चलिए दोस्तों, मिलेंगे और नेक्स्ट वीडियो में कुछ अपडेट के साथ। तो भारत की Parul Chaudhary ने Gold medal जीत लिया है 5000 मीटर दौड़ में। तो ये अद्भुत प्रदर्शन का ये भारत के लिए।